देखिए हम लोग फिर से थोड़ा सा और फिक्स्ड प्रीपोजिशन को डिटेल में देखेंगे कि कौन सी प्रीपोजिशन कहाँ पे यूज़ होती है, उसको कैसे अप्लाई करेंगे सेंटेंस में और मीनिंग क्या निकलेगा। बाकी जो भी मैंने सिलेबस पढ़ाया हुआ है उसके सारे सारी लिंक्स जो हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आपको उन्हें कोई भी डाउट है, वो डाउट कैसे सॉल्व होगा, उसको मैं कैसे आंसर उसका दूंगा, वो सारी बातें हम लोग सिलेबस फिनिश होने के बाद करेंगे। जैसे ही ग्रामर फिनिश होगा वैसे ही मैं डाउट का वीडियो बनाऊंगा। तो हम लोग देखते हैं कैसे कहाँ पर किसका यूज़ करना है। टेक, टेक के साथ जब हम ऑफ का यूज़ करते हैं तो टेक का मतलब टू सेपरेट, अलग करना या अलग होना। टेक ऑफ का मतलब अलग होना या सेपरेट होना। टेक फ्रॉम का मतलब है कि टू बैक परमिशन, किसी चीज़ के लिए परमिशन मांगना, मतलब अनुमति मांगना। तो टेक फ्रॉम हम तब यूज़ करें जब हमें कोई परमिशन लेनी हो, और टेक ऑफ का मतलब होता है सेपरेट करना। सेपरेट की स्पेलिंग याद कर लेना, यहाँ पर इसकी स्पेलिंग एरर आती है एग्जाम में। ही टुक लीव। अच्छा एक बात तो है, जो भी मैं वर्ब्स वगैरह पढ़ा रहा हूँ जिनके साथ में जो प्रीपोजिशन आती है, तो वो वर्ब्स किसी भी फॉर्म में आ सकती हैं। First form, second form, third form, ING form, किसी भी फॉर्म में आ सकती है। बस आपको ये याद रखना है कि उसके लिए कौन सा प्रीपोजिशन यूज़ करेंगे कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग। तो ही टुक लीव, उसने छुट्टी ली या उसने वहाँ से अलग होने की बात कही। The party, अब यहाँ तो या तो पार्टी से अलग होने की बात की या पार्टी से जाने के लिए अनुमति ली, अभी दोनों ठीक लग रहे हैं। He took leave dash the manager for a week, उसने मैनेजर से एक सप्ताह के लिए, एक हफ्ते के लिए छुट्टी ली। तो यहाँ पे छुट्टी वो मांगेगा, तो यहाँ तो लीव टुक लीव फ्रॉम हो जाएगा the manager for a week. लेकिन यहाँ पे उसने कहा कि अब मैं पार्टी छोड़ के जाना चाहता हूँ, इसका मतलब यहाँ पर ऑफ आएगा, ओ एफ का यूज़ होगा। पार्टी को छोड़ना, उससे सेपरेट होने के सेंस में यहाँ पर यूज़ हो रहा है। कंप्लेन को देखें, कंप्लेन के साथ साथ हम ऑफ तब लगाते हैं जब वहाँ पे समथिंग, कंप्लेन ऑफ समथिंग, किसी चीज़ की शिकायत करना। कंप्लेन अगेंस्ट, किसी के विरुद्ध शिकायत करना, तो इंसान तो आएगा ही। कंप्लेन टू समवन, यहाँ पे अथॉरिटी। देखो अगर मैं राम की शिकायत करता हूँ तो राम एक पार्टिकुलर इंसान है, तो उसके लिए आएगा अगेंस्ट। और जब मैं कोई डिपार्टमेंट, कोई अथॉरिटी की बात करता हूँ जहाँ पे एक इंसान नौकर के बल्कि पूरा के पूरे वहाँ पे एम्प्लॉय होते हैं, तो उस कंडीशन में हम लोग वहाँ पे लगाते हैं टू, लेकिन रहेगा वहाँ पे समवन। जैसे मैं कहूँ कि वहाँ के चेयरमैन ने ये काम गलत किया, मैं उसका शिकायत करना चाहता हूँ, तो चेयरमैन तो कोई भी हो सकता है, है ना, और चेयरमैन के सपोर्ट में काफ़ी लोग भी होते हैं वहाँ पर, वो भी वर्क कर रहे होते हैं। तो मैं जब चेयरमैन के अगेंस्ट कोई कंप्लेन करता हूँ तब वहाँ पे वो तो प्रॉब्लम में आता ही है, है ना, उसके साथ में जो एम्प्लॉय वर्क कर रहे हैं वो भी उसमें अफेक्टेड होते हैं। तो ओवरऑल सिंगल पर्सन के बारे में इंडिविजुअल जब किसी पे हम काम करेंगे तो यहाँ पर अगेंस्ट आएगा। जब अथॉरिटी सेंस में यूज़ होगा कोई संबंध तब वहाँ पे यूज़ करेंगे टू। कैसे होगा देख लो, द प्लेस नहीं होगा, द स्टूडेंट्स मान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। द प्लेयर है यहाँ पर, P L A Y E R, the players कर लेते हैं, ठीक। द प्लेयर्स कंप्लेंट, अब कंप्लेंट यहाँ पे आया तो यहाँ पे आया the poor facility. Poor facility यानी कि बहुत ही बुरी व्यवस्था, तो यहाँ तो समथिंग का सेंस है, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा of. The players complaint of the poor facilities and dash the coach, और कोच के विरुद्ध, अब कोच तो एक इंडिविजुअल इंसान हो गया, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा against, sorry against, against the coach dash the manager of the team. अब मैनेजर वहाँ पे अथॉरिटी सेंस में वहाँ पे यूज़ हो रहा है क्योंकि वो उसका अथॉरिटी वहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, मतलब वो अथॉरिटी सेंस में मैनेजर वहाँ पर है, तब वहाँ पर आएगा टू। मीन्स हम इससे शिकायत करेंगे, इसके बारे में करेंगे और इस चीज़ के बारे में करेंगे, इस इंसान के बारे में, इस चीज़ के बारे में उस इंसान से शिकायत करेंगे। तो जब किसी इंसान से शिकायत करेंगे तो, तो टू लगाएंगे, जिस इंसान के खिलाफ करेंगे उसके लिए अगेंस्ट आएगा, जिस जिस चीज़ के बारे में करेंगे उसके लिए ऑफ आएगा। ठीक है, यहाँ तक। अब समझते क्वेरल के बारे में। जब हम किसी से क्वेरल करते हैं तो क्वेरल वो भी करेगा, भाई झगड़ा वो भी करेगा, तो उस हिसाब से वहाँ पर आएगा विद, क्वेरल विद समवन, किसी का भी नाम लिख देंगे तो समवन माना जाता है। और क्वेरल ओवर समथिंग, किसी बात पर झगड़ा करना, तो झगड़ा ना हो तो वो बेटर रहता है, तो क्वेरल ओवर, ठीक है। तो they never quarrelled dash anyone there, they never quarrelled, यहाँ पे डबल एल ई डी होगा, ठीक है। दे नेवर क्वेरल्ड, उन्होंने कभी भी झगड़ा नहीं किया किसी से भी वहाँ पर। तो यहाँ पे एनी वन का मतलब पर्सन और पर्सन का मतलब यहाँ पर आ जाएगा मेरा with. They never quarrelled. Sentence seven, anything there, किसी भी चीज़ के ऊपर बातचीत उनकी नहीं हुई, तो यहाँ पर हो जाएगा ओवर, ठीक है। अब डिवाइड के साथ में जब अमंग का यूज़ करते हैं या फिर डिवाइड के साथ जब हम बिटवीन का यूज़ करते हैं तो उसका सेंस बेसिकली वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन होता है, बंटवारे के सेंस में होता है। और जब डिवाइड के संग में इंटू लगाते हैं तब वहाँ हम डिवीज़न करते हैं, यानी कि टुकड़े करते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन और डिवाइडेशन में ये फ्रैक्शन में सभी में टुकड़े होते हैं, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन इंसानों के लिए होता है और डिवाइडेशन या फ्रैक्शन जो है वो एक आ, कह सकते हैं कि पार्ट्स के वहाँ बारे में वहाँ पर डिस्कस हम लोग करते हैं। कैसे करते हैं देखो, The man divided all his money, उस आदमी ने अपना सारा धन डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पे देखना हमें इक्वल, सॉरी हिज सन्स, अब इंसानों के बीच में जब डिवाइडेशन होगा तो वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे सन्स ज़्यादा हैं, अब मोर देन टू है, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा अमंग, और अमंग, बिटवीन, अमंगस्ट, इसमें क्या डिफरेंस है, एमिड, एमिड और एमिड्स, ये सब हम लोग पहले देख चुके हैं। तो यहाँ पर आएगा among. The man divided all his money. अब ऑल हिज मनी देखा जाए तो यहाँ पे सेंटेंस तो दोनों सेम है, लेकिन यहाँ पे इक्वल पार्ट्स आया, बराबर भागों में उसने बांट दिया यानी तोड़ दिया। तो यहाँ पे इंसान बीच में कोई डिवाइडेशन तो हो ही नहीं रहा है, तो यहाँ पर फिर मेरा आएगा इनटू। क्लियर हुआ कि किस सेंस में कहाँ पे कैसे क्या यूज़ करना है। अब देखते हैं हम लोग ट्रेड और डील के बारे में। ट्रेड या डील, इन दोनों के साथ हम लोग विद लगाते हैं। विद कब लगाते हैं? जब ट्रेड या डील हम किसी इंसान से कर रहे हों, पर्सन से, या किसी कंपनी से कर रहे हों। किसी इंसान या कंपनी से जब ट्रेड व्यवसाय वगैरह करते हैं, डील करते हैं, तो वहाँ पे विद आता है। जब किसी फील्ड में या डोमेन में हम लोग किसी फील्ड में मान के चले किसी क्षेत्र में हम लोग जब डील या ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं इन। अब ये कैसे यूज़ होगा देख लो। I can deal this man ये प्रॉब्लम। तो अगर हम बात करें यहाँ पे दिस मैन आया हुआ है तो यहाँ पे तो मेरा आ जाएगा विद, लेकिन प्रॉब्लम का क्या करें, प्रॉब्लम ना तो फील्ड है ना ही कुछ है, तो ये कंपनी भी नहीं है, तो हम कहीं ना कहीं इसको विद की कैटेगरी में ही डालेंगे। ठीक है। The poem deals dash special rhyme. अब ये स्पेशल राइम में इसका मतलब ये लिटरेचर से रिलेटेड है, लिटरेचर के फील्ड से रिलेटेड है, तो यहाँ पर आ जाएगा डील्स इन। ठीक। द इंडियन मर्चेंट्स ट्रेडेड, जो भारतीय व्यापारी थे वो ट्रेड करते थे ब्रिटिश के साथ में, तो ब्रिटिश एक मेरा कंपनी है तो वहाँ पर यूज़ होगा विद। किस में करते थे? जूट में, कॉटन में, इन सभी चीज़ों में। तो ये फील्ड अपने हो गए, किस फील्ड में किस चीज़ का करते थे, तब वहाँ पे आ जाएगा मेरा इन, क्योंकि इंसान तो है ही नहीं, तो यहाँ पर आएगा मेरा इन। ठीक है। अब बात करें सक्सीड की, तो सक्सीड के बाद अगर हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखते हैं तो इसका मतलब होता है फॉलो करना, अनुसरण करना। अगर हम सक्सीड में टू लगाते हैं तो इसका मतलब तो ऑब्टेन, प्राप्त करना होता है। फिर सक्सीड इन का मतलब होता है टू बी सक्सेसफुल, सफल होना किसी चीज़ में। ठीक है। Akbar succeeded dash his father Humayun. Akbar जो थे अपने फादर के बाद राजा बने थे, तो क्या किया था उन्होंने? प्राप्त किया था, सक्सेसफुल थे कि फॉलो किया था? यहाँ पर बताइए।
उन्होंने अपने पिता को फॉलो किया था यहाँ पर, तो यहाँ पे कोई भी प्रपोजिशन नहीं आएगी, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ही चाहिए। एक बात, अकबर सक्सीडेड फिर से लिखा हुआ है, डैश ऑल हिज बैटल्स, हर एक बैटल में वो क्या होते, सक्सेसफुल हुए थे, तो यहाँ पे कर देंगे हम लोग टू। अकबर सक्सीडेड फिर से लिखा हुआ है, the throne at his early age, उनको शुरुआत ही यानी कि बचपन में ही उनको राजगद्दी मिल गई थी, तो ऑप्टेन उन्होंने प्राप्त किया था। इस सेंस में यहाँ पर आपका आएगा, सॉरी यहाँ पे टू नहीं इन आएगा, क्योंकि यहाँ पे सक्सेसफुल हुए थे, और यहाँ पर आएगा आपका टू। तो ओवरऑल अगर वो उन्होंने अनुसरण किया था, यानी कि ठीक उसी सीक्वेंस में वो भी आगे निकल गए थे, या उन्होंने राजगद्दी ले ली थी, तो वहाँ पे कोई प्रपोजिशन नहीं आएगी। अगर वो सक्सेसफुल हुए थे तब वहाँ पर इन आएगा, अगर वो वहाँ पर प्राप्त किया था किसी चीज़ को उन्होंने, तो वहाँ पर आपका टू आएगा। अब हमें सेंटेंस तो यहाँ तक तो सेम मिला है, लेकिन पीछे का कॉन्टेक्स्ट जब बदल गया तो हमें ये पता चला यहाँ पे प्रपोजिशन चेंज होंगी, वो भी अलग-अलग टाइप से आएंगी, अलग-अलग सेंस में। तो फिक्स्ड प्रीपोजिशन कुछ ऐसे काम करते हैं।